नमस्कार किसान भाइयों, D Garden में आप सभी किसान भाइयों का एक बार फिर से स्वागत है और आप बने हुए डी विरामा के साथ। गेहूं बुआई का समय नज़दीक आ चुका है किसान भाइयों, और मैं समझता हूं सभी किसान भाई अपनी गेहूं बुआई के लिए पूरी तैयारी कर रहे हैं ताकि अच्छी सी पैदावार हमें गेहूं की फसल से मिल सके। तो इसके लिए किसान भाइयों आज हम बात करने वाले हैं कि आप अच्छी पैदावार किस तरीके से लें। इसके लिए बहुत ही छोटी छोटी बातें हैं, अगर आप इन पर थोड़ा सा भी ध्यान देते हैं किसान भाइयों तो मैं समझता हूँ एक एकड़ से आप 28 क्विंटल तक की पैदावार ले सकते हैं। तो चलिए किसान भाइयों बात कर लेते हैं कि आपको क्या करना है। देखिए सबसे पहले बात करेंगे हम बीज के बारे में। तो किसान भाइयों जो गेहूं का बीज होता है आप अच्छी वैरायटी का लें, क्योंकि किसान भाइयों बीज की वैरायटी से हमारी पैदावार पर सीधा सीधा असर पड़ता है। अगर हम अच्छी प्रकार की वैरायटी नहीं लेते हैं तो उससे हमें काफ़ी ज़्यादा अच्छी पैदावार नहीं मिल पाएगी।
नहीं लेते हैं।
तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिए कि काफ़ी अच्छी वैरायटी आपको लेनी है। तीन चार वैरायटी की वीडियो मैंने बनाकर डाल रखी है, आप उनमें से कोई सी भी एक वैरायटी का चयन कर लें और उसकी बुआई करें। तो किसान भाइयों ये तो हो गई बीज की बात। अब बात कर लेते हैं थोड़ी सी बुआई की। किसान भाइयों बुआई का समय जो है वो बहुत ही अहमियत रखता है हमारी फसल के लिए। देखिए वैसे तो हम भी वीडियो में जो बताते रहते हैं पहली नवंबर से तीस नवंबर तक का टाइम बताते रहते हैं, लेकिन किसान भाइयों इसका भी एक उचित समय है। पहली नवंबर के आसपास अगर अपने गेहूं की बुआई कर देते हैं तो किसान भाई उससे थोड़ा सा हमें डर क्या लगता है, जब हमारे गेहूं की फसल बड़ी हो जाती है और वो गाभे में होती है, यानी कि हमारी बालियां निकलने वाली होती है, तो उस समय पर किसान भाइयों हर वर्ष तेज हवाएं चलती हैं। और अगर हम ज़्यादा आगे इसकी बुआई कर देते हैं, यानी कि पहली दूसरी नवंबर के आसपास कर देते हैं, तो किसान भाई हमारे गेहूं की फसल ज़्यादा बढ़वार कर लेती है, यानी कि पौधे काफ़ी ऊंचाई हो जाती है, जिससे थोड़ी सी हवा में हमारे गेहूं की फसल लेट सकती है, यानी कि वे लेट जाती है। और लेटने के साथ ही किसान भाइयों जो हमारी पैदावार है उस पर सीधा सीधा असर इसका जाता है, यानी कि हमारी पैदावार आधी ही रह जाती है। तो किसान भाइयों ये समस्या हमारे सामने ना आए, इसके लिए देखिए जो बुआई का समय है वो अति उत्तम समय जो माना गया है वो मैं आपको बता देता हूँ। 20 नवंबर से 10 दिसंबर के बीच में आप अपनी गेहूं की बुआई करें। और किसान भाइयों ये अगेती ही बुआई में हमारी आती है, काफ़ी अच्छी पैदावार हमारी फसल उस समय पर बुआई अगर हम करते हैं दे देती है। और ये जो गिरने गिराने की समस्या है ये भी काफ़ी हद तक कम हो जाती है। अब बात कर लेते हैं किसान भाइयों खेत की तैयारी की। तो जब आप अपने गेहूं की बिजाई करें तो किसान भाइयों आपके खेत में काफ़ी नमी हो जानी चाहिए। कई बार मैंने देखा है काफ़ी काफ़ी किसान भाई आले सुक्के में इसकी बिजाई कर देते हैं तो उनके कुछ दाने तो किसान भाई उग जाते हैं जो नमी में पहुंच जाते हैं, लेकिन कुछ दाने जो सुक्के में रहते हैं वे पहला पानी जब हम लगाते हैं तो तब उग पाते हैं, यानी कि दो सात के हमारे पौधे हो जाते हैं। किसान भाई उससे हमें अच्छी पैदावार नहीं मिल पाती है। तो आप इस चीज़ का विशेष ध्यान रखेंगे, आपके खेत में आज काफ़ी अच्छी नमी होनी चाहिए ताकि जो हमारा गेहूँ का बीज है वो एक साथ ही सारा का सारा उग सके। तो किसान भाई अब बात कर लेते हैं उर्वरकों की मात्रा की। तो देखिए उर्वरक आपको बिल्कुल सही मात्रा में देने हैं, ना ही तो आपको ज़्यादा कम लेना है और ना ही आपको ज़्यादा अधिक लेना है। अगर कुछ किसान भाई ये सोचते हैं कि ज़्यादा मात्रा में उर्वरक डालने से हमारी फसल अच्छी पैदावार देगी। तो किसान भाइयों, उनका सोचना ये गलत है, क्योंकि अधिक मात्रा में उर्वरक डालने से भी हमारी फसल को वे नुकसान पहुंचाने लगते हैं। तो इसलिए आप सही मात्रा में उनका उपयोग करें। तो दो बातें किसान भाइयों यहाँ पर हो जाती है, एक तो आपको उर्वरकों की मात्रा सही लेनी है, एक आपको बीज की मात्रा बिल्कुल सही लेनी है। कम बत्ती बीज भी किसान भाइयों हमारी फसल को अच्छी पैदावार देने में सहायक नहीं होते हैं। तो आप ये दो चीज़ों का जरूर ध्यान रखें। और किसान भाइयों, आप अपने खेत में तीन चार जुताई करके, अच्छे से गहरी सी जुताई करके उसके बाद पाटा लगाकर अपने जो उर्वरकों को है उनको डाल दे और उसके बाद बीज बखेर दे और किसान भाइयों आखिरी दो जुताई करके पाटा लगा दे। तो इस तरीके से आपकी गेहूं की फसल की बिजाई हो जाती है। तो किसान भाइयों, अगर आप इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखते हैं तो मैं समझता हूं आपको अच्छी पैदावार लेने से कोई भी नहीं रोक सकता। आप अट्ठाईस उनतीस क्विंटल तक प्रति एकड़ के हिसाब से अपनी गेहूं की फसल की उपज ले सकते हैं। और किसान भाइयों, यहाँ पर थोड़ी सी समस्या बीजों की आती है, क्योंकि बीज भी कई प्रकार के आते हैं। एक होता है फाउंडेशन का बीज, एक होता है सर्टिफाइड बीज और किसान भाइयों एक होता है हमारे घर का बीज। तो इन तीनों ही बीजों की मात्रा किसान भाइयों बिजाई के लिए हमें अलग-अलग लेनी पड़ती है। आप इनमें से कौन सा बीज उगाने वाले हैं, इसके लिए किसान भाइयों आपको कितनी मात्रा लेनी है ये जानने के लिए आप D Garden चैनल पर बने रहे। D Garden को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को जरूर दबा ले ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक सबसे जल्दी पहुंच सके, क्योंकि मैं आने वाले समय में किसान भाई इस बारे में एक वीडियो बनाने वाला हूं। तो किसान भाइयों, ये थी आज की जानकारी। एक नई जानकारी के साथ किसी अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। तब तक के लिए सभी किसान भाइयों को नमस्कार।